अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel. आप लोग कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज बनाएंगे ambade ki bhaji chane ki dal में। Ambade ki bhaji ले चुकी हूँ मैं, अब इसे अच्छे से धो लेंगे अपन। चार पांच पानी से इसमें मट्टी बहुत रहती है। अब यहाँ मैंने डेढ़ कप चने की दाल ले लिया है, इसे अच्छे से धो लूँगी। आप लोग इसे भिगो के रख भी सकते हैं ओवरनाइट तक। यहाँ हरी मिर्च ली हूँ मैं, ये ज़्यादा दिख रही होंगी, लेकिन हाँ ambade ki bhaji बहुत खट्टी रहती है, इसलिए इसमें ज़्यादा मिर्ची इस्तेमाल होती है। Ambade ki bhaji धो के रख लिया था मैंने। अब यहाँ पे अपन प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें पहले दाल डालेंगे, चने की दाल। इससे पहले की वीडियो में मैंने ambade ki bhaji तुअर की दाल में बनाया था, वो भी देखिएगा आप लोग, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। चने की दाल डालने के बाद में हरी मिर्च डाल लेंगे। अब यहाँ थोड़ा सा तेल डाल लेंगे। तेल डालने के बाद में हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और पानी इतना डालिए कि दाल अच्छे से भीग जानी चाहिए इसमें। अब इसमें डालेंगे ambade ki bhaji। आप ambade ki bhaji कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप ambade ki bhaji कम ज़्यादा कर रहे हैं तो चने की दाल में भी और हरी मिर्च में भी कम ज़्यादा कीजिए। अब यहाँ पर ढक्कन ढाँप देंगे और चार से पाँच सीटी होने के बाद में खोलेंगे। देखिए अभी भी पानी बाकी है, इसमें थोड़ा सा लहसुन डालेंगे, पाँच से छः लहसुन की कली डालकर फिर से सीटी दे देंगे। अब यहाँ पानी अच्छे से सूख गया है, अब इसे अच्छे से घोट लेंगे। घोटने से पहले इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद में घोटिएगा। अगर आप लोग को चने की दाल साबित होना है तो थोड़ा साइड में निकाल के रख लीजिए, घोटने से पहले पूरा घोट देने के बाद में डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने अच्छे से घोट लिया है, देख सकते हैं आप लोग, बहुत टेस्टी बनती है। अगर मेरी रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। यहाँ पे मैंने बघार के लिए सूखी मिर्च, ज़ीरा और लहसुन की कली ली हूँ। अब यहाँ तेल अच्छे से गरम कर लेंगे। थ्री टेबल स्पून मैंने तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद में पहले इसमें लहसुन डालेंगे। लहसुन थोड़े से ब्राउन होने के बाद में सूखी लाल मिर्च, थोड़ा इसे भी हिला लेंगे। इसके बाद में ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे का कलर जब चेंज हो जाए तो आप फ्लेम को बंद कर दीजिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। बिस्मिल्लाह। अब इसमें बघार डाल देंगे। बघार डालने के फ़ौरन बाद ही आप ढक्कन ढाँप दीजिएगा। देखिए माशाल्लाह से बहुत टेस्टी बनी थी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग। अगली वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सिंपल एंड इजी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।